नमस्कार and welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ इतिहास में पहली बार हमने देखा है कि India ने ओपनली यूएस पे आरोप लगाया है कि यूएस आज के समय Vote Bank Politics खेल रहा है International Level पर, और literally India has hit hard at the US. यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, India ने यह कहा है कि यूएस के जो बयान है भारत को लेकर, रिलीजियस फ्रीडम को लेकर, इससे यही लगता है कि यूएस बेसिकली क्या चाहता है कि ये लोग Vote Bank Politics खेले इन international relations. और ये मैं कहूँगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, क्योंकि India ने यहाँ पर इंडिकेशन दे दी है कि जो लगातार यूएसए की स्टेटमेंट आ रही है इस इशू को लेकर about religious freedom, religious minorities, इससे एक बार को आके India और यूएस के रिलेशंस भी इंपैक्ट हो सकते हैं। अब यहाँ पे आप मुझसे ये पूछोगे मगर यूएसए ने रिसेंटली ऐसा क्या कह दिया? यूएसए ने देखो रिसेंटली ये कह दिया कि रिलीजियस फ्रीडम India में अंडर थ्रेट है। ये यूएस हालांकि इन द पास्ट और लैंग्वेज में बोल चुका है, मगर पहली बार यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने ऑफिशियली ये स्टेटमेंट दी है, India का मेंशन किया है और ये कहा कि religious freedom is under threat in India. और इतना ही नहीं, आगे इन्होंने अपनी ऑफिशियल रिपोर्ट में ये भी ऐड कर दिया कि India के जो ऑफिशियल्स हैं ये या तो इग्नोर कर रहे हैं India में माइनॉरिटीज पर अत्याचार जो हो रहा है उसको इग्नोर कर रहे हैं, या फिर इन अटैक्स को सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा संगीन यहाँ पे इल्ज़ाम है यूएसए का टू India. तो India ने तब जाकर यहाँ पे बहुत ज़्यादा कड़ा रिप्लाई किया है। और एक्चुअली पूरा रिप्लाई आप अगर देखोगे, अभी आपको दिखाऊंगा, वहाँ पे India ने पहली बार यूएसए में जो गन वायलेंस होता है, जो रेसिज्म होता है, इसको भी अच्छे से पॉइंट आउट किया है और ये कहा है कि हम भी चिंतित हैं कि आपके देश में क्या हो रहा है। ना यहाँ पर मुझे ऐड करना पड़ेगा कि यूएसए के secretary of state Antony Blinken जो अब ये बहुत ज्यादा अग्रेसिव स्टेटमेंट्स दे रहे हैं अगेंस्ट India, ये कोइंसिडेंटली आप कह लीजिए या फिर जो भी आपकी समझ है इससे आप एज्यूम कर सकते हैं कि ऐसे टाइम में यूएसए की तरफ से ये स्टेटमेंट जारी है जब India रिकॉर्ड लेवल्स पर ऑयल परचेज कर रहा है फ्रॉम रशियन फेडरेशन। आप देखोगे इस तरीके से कंपेयर टू जनवरी 2021 आज के समय आप अगर देखो तो India बहुत बड़े स्केल पर क्रूड ऑयल परचेज कर रहा है फ्रॉम रशिया, और यूएस इस बात को लेकर खुश नहीं है। यूएस इस बात को लेकर तो बिल्कुल भी खुश नहीं है कि India के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं ये एक्चुअली रशियन ऑयल से बनकर अमेरिकन मार्केट में एंटर कर रहे हैं। तो डिस्कस करेंगे यहाँ पर हुआ क्या है, एंथनी ब्लिंकन ने क्या कहा है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन देखिए बहुत ही बेसिक है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि क्या आप एग्री करते हैं यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की कमेंट से? क्या आप मानते हैं कि यूएस को ये सब बोलने का अधिकार है? लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। अगर किसी की कमेंट बहुत ज़्यादा थॉट प्रोवोकिंग हुई, बहुत ज़्यादा इन डेप्थ तरीके से उसने सब्जेक्ट के बारे में लिखा, मैं कोशिश करूंगा कि जो उसकी कमेंट है उसको पिन भी कर दूं ताकि बाकी लोग भी वो कमेंट अप्रिशिएट कर पाए।
ना यूएसए के secretary of state Antony Blinken की स्टेटमेंट आप अगर देखोगे तो उन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि India में ना सिर्फ माइनॉरिटीज पे अटैक हो रहा है, जो रिलीजियस प्लेसेस ऑफ वर्शिप है ये भी खतरे में है। और सबसे अजीब बात मुझे यहाँ पर यह लगी कि जो इनका कंटिन्यूअस सेंटेंस था, इन्होंने एक ही सेंटेंस में India का एग्जाम्पल दिया, चाइना का भी एग्जाम्पल दिया, चाइना में भी कहा कि जो उइगुर मुस्लिम्स के साथ हो रहा है वो बहुत ज़्यादा गलत है। फिर ये कहा कि जो नाइजीरिया में हो रहा है माइनॉरिटीज़ के साथ ये भी बहुत ज़्यादा गलत है। जो ब्लास्फेमी लॉज है नाइजीरिया के, जिसकी वजह से कई लोगों को पनिश किया गया है, यूएस इसके भी खिलाफ है। बट कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर यह देखना होगा कि चाइना में सिस्टमेटिक तरीके से जो उइगुर मुस्लिम्स के लिए कैंप्स बनाए जा रहे हैं, उनको मारा जा रहा है, उनकी आबादी सिस्टमेटिक तरीके से कम करी जा रही है, उसको क्या आप कंपेयर कर सकते हैं with what is happening in India? क्या जेन्युइनली हम चाइना के इशू को प्रॉपर सीरियसनेस दे रहे हैं अगर हम India का इशू कंपेयर करेंगे चाइना के साथ? ये यहाँ पर सोचना होगा, क्योंकि रिसेंटली आप अगर देखो तो चाइना से बहुत सारी वीडियोस लीक हुई हैं, डेटाबेस रिलीज हुआ है जहां पर बताया गया है कि सिस्टमैटिक तरीके से कैसे चाइना अत्याचार कर रहा है उइगुर मुस्लिम्स पर इन चाइना। ना मुझे पता है यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछोगे, क्या यूएस ने अचानक से ये स्टेटमेंट दे दी? बस अचानक से ही इनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट उठे और इन्होंने कह दिया कि देखो India में हालत बहुत खराब है, हम यहाँ पे खुश नहीं है। नहीं, एक्चुअली हुआ यहाँ पर क्या है कि यूएस ने रिलीज करी है रिसेंटली अपनी स्टेट ऑफ डिपार्टमेंट की report 2021 report on the international religious freedom. इस रिपोर्ट में यूएस दुनिया भर के देशों में रिलीजियस फ्रीडम का जो स्टेटस है उसके बारे में कमेंट्री करता है। तो यूएस की पूरी रिपोर्ट आप अगर पढ़ोगे तो उसमें इन्होंने कश्मीरी हिंदूज पे जो अटैक्स हो रहे हैं, जो सिख्स पे अटैक हो रहे हैं, उसको भी कवर किया है। मगर ये बात कहना कि किसी देश में जो ठीक है माइनॉरिटीज पे कुछ अटैक्स होते हैं वो अलग बात है, फिर आगे ये भी ऐड कर देना कि भारत सरकार के ऑफिशियल्स यहाँ पे इन्वॉल्व हो सकते हैं, ये एक बहुत ही बड़ा इल्ज़ाम है और इसलिए भारत सरकार ने ये रिप्लाई दिया है यूएसए को। ये ऑफिशियल रिप्लाई है भारत के विदेश मंत्रालय का यूएसए को। India ने यहाँ पर यह कहा है कि यूएसए की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आई हैं बिल्कुल हमने इसको नोटिस किया है और हम यहाँ पर यह कहेंगे कि यूएस के सीनियर ऑफिशियल्स ने जो भी यहाँ पर बातें बोली हैं ये इल इन्फॉर्म्ड है, इनको रियलिटी पता नहीं है, इनको ग्राउंड सिचुएशन पता नहीं है, कम इन्फॉर्मेशन के साथ इन्होंने यहाँ पर कमेंट करी है। फिर आगे इन्होंने यहाँ पर यह भी ऐड किया है कि हम लोग मानते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट बात है कि USA vote bank politics practice कर रहा है international relations में। हम अर्ज करते हैं कि यूएस अपनी असेसमेंट बायस तरीके से ना देखे और बायस व्यूज को यहाँ पर अवॉइड किया जाए। फाइनली India ने यहाँ पर यह भी कहा कि India बिल्कुल रिलीजियस फ्रीडम को वैल्यू करता है और हम लोग भी काफी हद तक चिंतित हैं यूएसए के इश्यूज को लेकर। फॉर एग्जाम्पल, जो सिस्टमेटिकली यूएसए में रेसिज्म हो रहा है, जो एथनिकली मोटिवेटेड वहां पे अटैक्स होते हैं, जो हेट क्राइम्स बढ़ रहे हैं यूएसए में, जो गन वायलेंस यूएसए में बढ़ रहा है, ये मैं पहली बार देख रहा हूं कि India ने यूएस को जवाब देते हुए जो गन वायलेंस का इशू है ये साफ साफ रेस किया है कि आप भी अपने गन वायलेंस के इशू को देखिए। और जो ये और जो ये हेट क्राइम का इशू है ना, ये तो मैं कहूँगा यूएसए को इस इशू पर दुनिया भर से बहुत कुछ सुनने को मिल रहा है। रिसेंटली हमने ये देखा कि कोरिया का, साउथ कोरिया का एक के पॉप बैंड है बीटीएस के नाम से, ये जो बाइडन से मिलने के लिए गया और बीटीएस के मेंबर्स ने जो बाइडन के सामने ये कह दिया कि हम बहुत ज़्यादा डेवस्टेटेड हैं by anti Asian hate crimes in the US. तो एटलीस्ट आज के समय ये देखने को मिल रहा है कि यूएस जब दुनिया को लेक्चर देता है तो दुनिया भी यूएस को वापस जवाब देती है कि आपके यहाँ भी जो हेट क्राइम्स हैं बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जो गन वायलेंस है आपके यहाँ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। You need to look into your own country, बाकी कंट्रीज पर रिपोर्ट बनाने से कुछ नहीं होगा, you first need to sort out your own issues. और अगर आप सोच रहे हैं वेल यूएसए के इश्यूज तो सॉर्ट आउट हो ही जाएंगे, यही इशू है ना कि वहाँ पे गन इजीली मिल जाती है, गन आप परचेज कर सकते हो आसानी से, तो इसका सोल्यूशन तो निकल जाएगा। देखो मैं आपको बता रहा हूँ, यूएसए में जो बहुत इनके फेमस जर्नलिस्ट हैं ये ओपनली कह चुके हैं कि कल को अगर यूएस गवर्नमेंट ने यूएस पब्लिक से बंदूकें छीनने की कोशिश करी तो यूएसए में एक बार को गृह युद्ध हो जाएगा, civil war can happen in the US. और बाय द वे ये स्टेटमेंट दी है टकर कार्लसन ने, ये वही जर्नलिस्ट हैं जिनके शो में कुछ ही महीनों पहले एक सो कॉल्ड अमेरिकन प्रोफेसर ने इंडियंस के बारे में अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था। मगर आप देखेंगे भविष्य में यूएस की तरफ से India पर आलोचना बढ़ने वाली है रिलीजियस फ्रीडम्स को लेकर, और कहीं भी यूएस को कहीं रूम दिखेगा India की आलोचना करने का तो ये बिल्कुल India की आलोचना करेंगे। और इसका रीज़न मैं आपको बता दूं ये है कि यूएस में फ्रस्ट्रेशन अब इस बात को लेकर बढ़ रही है कि रशिया का ऑयल एक्चुअली India के थ्रू यूएस पहुंच रहा है। यहाँ पे समझाता हूँ हो यहाँ पर क्या रहा है। देखो, हम लोग कच्चा तेल परचेज कर रहे हैं बहुत बड़े स्केल पर रशिया से, हमारे देश में आपको मिलेंगी बहुत सारी रिफाइनरीज, तो हम कच्चे तेल के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं ये बना रहे हैं और ये प्रोडक्ट्स फिर हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं यूएसए को। तो टेक्निकली आप अगर देखो तो रशिया को भी यहाँ पर पैसा मिल रहा है इनडायरेक्टली फ्रॉम यूएस। और आज नहीं तो कल मैं आपको बता दूं कि यूएस ऑफिशियली इस इशू को भी रेज करेगा और कहेगा कि हम देखो यहाँ पे आपसे जो भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स परचेज करेंगे उसमें हम चाहते हैं कि आप हमको गारंटी दीजिए कि इस तेल का ओरिजिन रशिया नहीं है, ये तेल आपने और जगह से परचेज किया है। हालांकि इसका जवाब भी India ने ये प्रिपेयर किया है कि यूएस ने ऑयल परचेज पर क्यों बैन लगा दी है फ्रॉम वेनेजुएला, फ्रॉम ईरान, उन कंट्री से तो ऑयल अलाउ करो, कहीं ना कहीं से देखो प्रॉब्लम आ रही है, ऑयल प्राइसेस आर राइजिंग, तो रशिया से अगर कम रेट्स पर हमको ऑयल मिलेगा obviously we will buy that oil. तो India ने यहाँ पर क्लियरली एक संकेत दे दिया है यूएसए को कि आप लोग हमारी पेशेंस को अब बहुत ज़्यादा टेस्ट कर रहे हो, ये सब आरोप लगाकर रिलीजियस फ्रीडम की इस तरीके से बात करके, रशिया के ऑयल का इशू रेस करके। और इन दी एंड मैं आपको ये बता दूं, बैकफुट पे यूएस ही रहने वाला है, क्योंकि US needs India more than India needs USA.
एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे I I T, JEE, NEET, bank, SSC, UPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, क्लिक करिए यूपीएससी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कोर्स जिसमें आपको हैवी सेविंग होती है अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। मान लीजिए अगर आपके पास अभी है एक दो साल का टाइम, आराम से आप 2024-25 में यूपीएससी का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे अगर आप कोड यूज़ करते हो PD10 तो प्राइसेस गिरने यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.